jhunjhunu से इस वक्त की बड़ी खबर मिल रही है। jhunjhunu में प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड ने एक बड़ी कार्रवाई करते हुए प्रतिबंधित कैरी बैग्स के गोदाम पर छापा मारा है, जहां से करीबन छह टन यानी छह हज़ार किलो से ज़्यादा की प्लास्टिक थैली जब्त की है। यह कार्रवाई देर रात तक चली। प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के क्षेत्रीय अधिकारी दीपक कुमार ने बताया कि उन्हें मुखबिर से सूचना मिली थी कि शहर के तुलछानों के मोहल्ले में दो मकानों में प्रतिबंधित थैलियों का भंडार कर बाजार में बेचा जा रहा है, जिस पर उन्होंने पुलिस की मदद से दबिश दी, जहां दो मकानों में अलग अलग चार जगहों पर करीब छह हज़ार किलो पॉलीथीन की थैलियां मिली है, जिन्हें नगर परिषद jhunjhunu की मदद से जब्त किया गया है। तहसीलदार महेंद्र मून ने बताया कि लगातार अपील के बाद भी आमजन न तो सिंगल यूज प्लास्टिक का उपयोग बंद कर रहे हैं और व्यापारी भी चोरी छिपे थैलियों का बेचान कर रहे हैं, जिस पर लगातार कार्रवाई की जाएगी। इस मौके पर नगर परिषद के एक्सियन रणजीत गोदारा तथा एस आई बाबूलाल चंदेल के नेतृत्व में नगर परिषद कर्मचारियों ने थैलियों को जब्त किया। बताया जा रहा है कि इन थैलियों की कीमत साढ़े आठ लाख रुपए है। टीम ने जब छापा मारा तो थैलियों बे, को बेचने वाला व्यक्ति मौके पर नहीं मिला। वहीं जानकारी में सामने आया कि किराए के मकान पर ही व्यक्ति ने गोदाम बनाए हुए रखा था।
मुखबिर से प्राप्त सूचना के आधार पर तुलसियान मोहल्ले में छापेमारी की कार्रवाई की गई है। मुखबिर से शाम को लगभग पाँच साढ़े पाँच बजे सूचना मिली थी कि इस इलाके में बड़े घरों में बड़ी मात्रा में प्लास्टिक थैलियां जो राज्य सरकार द्वारा बैन पूर्णतया बैन की गई हैं, उनका स्टॉक रखा हुआ है। तो राजस्व की टीम, पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड की टीम, पुलिस और नगर परिषद की संयुक्त कार्रवाई की गई है, जिसमें लगभग डेढ़ से दो टन के लगभग यहाँ पॉलीथीन जब्त हुई है और अभी भी जो लोडिंग की कार्रवाई है वो जारी है। इसको जब्त करके नगर परिषद में रखवाया जाएगा और जो भी आगे पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड के नियम अनुसार कार्रवाई है वो की जाएगी।
हमको हमें सूचना मिली थी कि ये इधर अपने दो घरों में काफ़ी मात्रा में प्लास्टिक, सिंगल यूज प्लास्टिक जो एक जुलाई से बैन हो चुके हैं वो काफ़ी मात्रा में है। तो इसलिए हमने प्रशासन के साथ, नगर परिषद के साथ आज जब्ती की कार्रवाई करी है। करीब जो बताया गया जैसे करीब एक से डेढ़ टन के आसपास, डेढ़ दो टन के आसपास प्लास्टिक कैरी बैग हम लोगों ने अभी जब्त किया है। जब्ती की कार्रवाई चल रही है और लोडिंग चल रही है अभी। इसमें आगे जो भी होगा नियम अनुसार अपन कार्रवाई करेंगे। बिल्कुल आगे भी भविष्य में जैसे हमें सूचना मिलती रहेगी ये कार्रवाई जारी रहेगी। और हमारा सबसे अनुरोध है कि अभी इसको जो सिंगल यूज प्लास्टिक बैन किया है इसकी पूरी तरह से अमल में लाए, क्योंकि प्रशासन की ये कार्रवाई आगे भी जारी रहेगी।